हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। आज थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 को एक circular आया है जिसमें सिक्स टू ट्वेल्थ के winter vacation किस तरह से होंगे या नहीं होंगे उसके बारे में बताया जाएगा। तो आइए आपको देते हैं पूरी इन्फॉर्मेशन। अभी कुछ दिन पहले ही, दो तीन दिन पहले ही एक circular आया था जिसमें फर्स्ट टू फिफ्थ की winter vacation को घोषित कर दिया गया था कि कक्षा नर्सरी से, फर्स्ट से भी नहीं, हम कहेंगे नर्सरी से लेके फिफ्थ तक का winter vacation होगा, जिसके अंदर कोई worksheets नहीं आने वाली है और कुछ भी उनको काम नहीं करना है। छोटे बच्चों को अपना क्या है सर्दी में ध्यान रखना है। लेकिन अब यही उम्मीद की जा रही थी कि आगे जो क्लासेस है ट्वेल्थ तक की क्लासेस के लिए भी यही फॉलो होगा कि कोई worksheets नहीं आएंगी, कोई काम नहीं होगा, एज यूजुअल जैसे हमेशा होता है वैसे ही उनके लिए winter vacation होगा। लेकिन डिपार्टमेंट ने इस बार थोड़ा सा अलग किया है। अब उनके लिए winter vacation जो है वो एज ऐसे कि छुट्टियां हम नहीं कह सकते कि ये winter vacation की क्या है, यहाँ पे छुट्टियां हैं। उनको डिपार्टमेंट बिजी रखना चाहता है। सेवन सिक्स से लेकर ट्वेल्थ क्लास के बच्चों तक को जो डिपार्टमेंट है वो बिजी रखना चाहता है। तो देखते हैं किस तरह से। देखो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि आप लोगों की worksheet नहीं आएंगी, ये बात तो हो गया, डिपार्टमेंट ने ये बात बोल दी है कि worksheets यहाँ पर नहीं आएंगी। लेकिन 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 एक बात का ध्यान रखें, आपको आपके टीचर्स के द्वारा यहाँ पर एक प्रोजेक्ट दिया जाएगा, असाइनमेंट दिया जाएगा, जो आपको बीस तारीख तक, बीस जनवरी दो हज़ार बाईस तक आपको क्या करना होगा, सबमिट करवाना होगा। आप ध्यान से सुनो, आपकी टीचर्स के द्वारा आपको भी एक या दो दिन के अंदर अंदर कोई असाइनमेंट, कोई प्रोजेक्ट या कोई मतलब कुछ भी ऐसा वर्क दिया जाएगा जो आपको बीस जनवरी दो हज़ार बाईस तक सबमिट करवाना होगा। और इस जो ये आप असाइनमेंट सबमिट करवाएंगे इसके मार्क्स आपके फाइनल मार्क्स में जोड़े जाएंगे। हाँ, अभी और ये भी डिपार्टमेंट ने कहा है कि जो भी worksheet इनकम्प्लीट है, देखो ये पूरा डिपार्टमेंट ने यहाँ पे बताया गया कि जो भी worksheet अभी इनकम्प्लीट है आप लोगों की, वो आपको कंप्लीट करनी होगी और सारी जो worksheet है वो आपको एडुटेल की साइट पर यहाँ पर मिल जाएगी। एडुटेल की जो साइट है वहाँ से आप इजीली अपनी worksheet को ले सकते हैं और अपना जो काम है वो यहाँ से कर सकते हैं। देखो पूरा बताया गया कि ऑल worksheet, जितनी भी अभी तक की worksheets है आपको आपके एडुटेल साइट में यहाँ से मिल जाएगी। आप वहाँ से अगर आपकी कोई worksheet इनकम्प्लीट रहती है तो वहाँ से आप कंप्लीट कर सकते हैं या दीक्षा पोर्टल से भी आपको worksheet मिल सकती है। इसके अलावा आपकी सब्जेक्ट टीचर्स के द्वारा प्रोजेक्ट दिया जाएगा, असाइनमेंट दिया जाएगा सिक्स टू एट क्लासेस के लिए, और वो प्रोजेक्ट आपको क्या करना होगा, कंप्लीट करना होगा। और कंप्लीट करने उस प्रोजेक्ट के आपको क्या लगेंगे, मार्क्स लगेंगे। ट्वेंटी जनवरी तक आपको वो क्या करना होगा, पूरा कंप्लीट करके अपने टीचर को सबमिट करवाना होगा और उसके मार्क्स आपके फाइनल में लगेंगे। तो अभी आप ऐसा मत सोचिए कि एकदम आपकी छुट्टियां हो गई, अभी हो सकता है कि कुछ और भी इसके अंदर आ जाए। तो ये इन्फॉर्मेशन देने के लिए मुझे अभी पता चला, तो मुझे लगा कि मैं आप लोगों को ये फटाफट इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। तो तैयार रहिए, कल से आपकी छुट्टियाँ शुरू है। ये बात है कि हो सकता है कि आप लोगों की क्या होगा, online classes भी नहीं होंगी और ये भी हो जाएगा कि आप लोगों की worksheets भी नहीं आएंगी। लेकिन इन दिनों में आपको अपनी जो पिछली worksheet छूट गई है, जो जो असेसमेंट worksheet आती है वो छूट गई है, वो कंप्लीट करना है। इसके अलावा जो आपको प्रोजेक्ट दिया जाएगा वो कंप्लीट करना है, ठीक है। तो इसी तरह की नई नई अपडेट के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। Thank you guys.